नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel fair and care tips में। दोस्तों, अगर आपको भी खाना खाने के बाद पेट का भारीपन परेशान करता है तो आज हम आपके लिए चार असरदार उपाय लेकर आए हैं, जिसे अपनाकर आप पेट के भारीपन को दूर कर सकते हैं। लेकिन इससे पहले जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, वो नीचे दिए गए सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करके बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ। खाना खाने के बाद पेट में भारीपन महसूस होना आजकल ज़्यादातर लोगों के लिए जी का जंजाल बन गया है, क्योंकि भारीपन बेचैनी से लेकर नींद आने तक की परेशानी खड़ी कर देती है। ऐसे में इस प्रॉब्लम से निपटने का एक आसान तरीका तो ये है कि खाना अपनी भूख से थोड़ा कम खाया जाए, लेकिन अगर इसके बावजूद भी आपको भारीपन झेलना पड़ता है तो इसके लिए आज हम उन चार बेहतरीन उपायों को ट्राई करने के लिए बताएंगे, जिसे अपनाकर आप भारीपन को चुटकियों में गायब कर सकते हैं। खाना खाने के तुरंत बाद इलायची खाना आपके पेट के भारीपन को भगा सकता है और आपके खाने को आसानी से पचाने में मदद कर सकता है। इलायची आपके पेट को फूलने से रोकने में और मुंह से खाने की महक को दूर करने में भी बेजोड़ है, इसलिए खाना खाने के बाद एक या दो हरी इलायची ज़रूर खाएं। शहद ऐसी आयुर्वेदिक औषधियों में से एक है जो खाने में टेस्टी होने के साथ साथ हेल्थ के लिए भी फायदेमंद है। खाना खाने के बाद शहद खाना पेट में हो रहे भारीपन को दूर करता है। इसके अलावा ये डाइजेशन को भी बेहतर बनाने के साथ इम्यूनिटी बढ़ाने का काम करता है। इसलिए दिन में तीनों टाइम का खाना खाने के बाद एक या दो चम्मच शहद याद से खाएं। खाने के बाद पेट में भारीपन के लिए आप अलसी के बीजों का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। ये न सिर्फ पेट के भारीपन को दूर करने में माहिर है, बल्कि पेट साफ करने में भी कारीगर है। इसीलिए खाना खाने के बाद रात को और सुबह के समय भीगे हुए अलसी के बीजों को ज़रूर खाएं। खाना खाने के तुरंत बाद पेट के भारीपन से बचने के लिए आप सौंफ और मिश्री भी खा सकते हैं। इतना ही नहीं, प्याज या खाने की महक को दूर करने के लिए भी आप मिश्री और सौंफ का इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि इसका यूज अक्सर माउथ फ्रेशनर के तौर पर किया जाता है।